Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 31 मई 2023 के Haryana Current Affair इस पार्टिकुलर वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। अगर आपने अभी तक Star IQ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करिएगा इस पार्टिकुलर यूट्यूब चैनल को। प्यारे दोस्तों, आज महीने का है आखिरी दिन और आप लोगों को आज शाम को प्रयास करूंगा कि पूरे महीने की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर ज़रूर शेयर करवा दूँ। प्यारे दोस्तों, आ, कल आपसे एक सवाल पूछा था कि कौन सी यूनिवर्सिटी की महिला कबड्डी टीम ने खेलो इंडिया चैंपियन बनी है, तो ये कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की थी, ये याद रखना। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का ठीक था। और आपके लिए आज के सेशन स्टार्ट करूं उससे पहले ही आप लोगों को पता है कि हमारे भारत में 9 साल पूरे हो चुके हैं मोदी गवर्नमेंट को, और 2014 से 15 तक अब तक हायर एजुकेशन में 28% महिला का नामांकन बढ़ा है। लगभग छप्पन परसेंटेज जनधन खाता धारक महिलाएं हैं इंडिया में। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उनहत्तर परसेंट घर पूरी तरीके से या संयुक्त रूप से महिलाओं के स्वामित्व में अभी तक आ चुके हैं। महिलाओं के पक्के घर या पक्के मकान का सपना जो है ना साकार हो रहा है। लगभग 3 करोड़ घरों का निर्माण प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हो रहा है। आज का पहला करंट अफेयर जो है ना वो किस यूनिवर्सिटी की पुरुष टीम ने इतिहास रचा है, तो ये कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की महिला टीम ने तो इतिहास रचा ही था, पुरुष की टीम ने भी रचा है इतिहास। खेलो इंडिया में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की पुरुष वॉलीबॉल टीम ने इतिहास रचा है। फाइनल मुकाबले में मैंगलोर यूनिवर्सिटी को 3-0 से हरा के ये चैंपियन बनी है। और ये वॉलीबॉल वाले टीम या ये मैच है ना ये यूपी के अंदर हुए हैं। तो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के कुलपति प्रोफेसर सोमनाथ ने खेल निदेशक doctor Rajesh Sobti, team coach Rajesh Kumar और मैनेजर बलकार सिंह को सभी खिलाड़ियों को, इनके साथ सभी खिलाड़ियों को बधाई दी है। फाइनल में ये मैच, ये टीम जो है ना चैंपियन बनी है। वैसे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के 3 चैंपियनशिप में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की वॉलीबॉल टीम जो है ना 2 बार चैंपियन रही है। साल 2020 से शुरू हुए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के अंदर, ठीक है, और गोल्ड मेडल जीता है अभी हाल ही में। हाल ही में किसका वाइज ग्रांट में सिलेक्शन हुआ है, तो वाइज ग्रांट में सिलेक्शन हुआ है पूजा का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। वाइजर ग्रांट है एक्चुअली, वाइजर ग्रांट के हरियाणा केंद्रीय यूनिवर्सिटी की डॉक्टर पूजा यादव का सिलेक्शन हुआ है। यूनिवर्सिटी के कुलपति प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार ने डॉक्टर पूजा यादव को इस सफलता के साथ साथ जो है ना कहा है कि इनको बहुत बधाई भी दी है। एक्चुअली क्या है कि महेंद्रगढ़ के जो सूक्ष्म सूक्ष्म जीव विज्ञान विभाग की सहायक डॉक्टर जो पूजा यादव है, इनका पूरा नाम है आचार्य डॉक्टर पूजा यादव है। Indo German science and technology centre के जो वाइजर ग्रांट है ना, इनको मिली है अभी हाल ही में। तो इसके लिए एक्चुअली जो ना German federal ministry of education and research और science and technology department Bharat सरकार का एक एक कॉम्बिनेशन का या यूँ कहिएगा संयुक्त तो प्रयास है, जिसके अंतर्गत ये मिलने वाला ग्रांट है। 2023 में 10 भारतीय महिला जो रिसर्च हैं इनको दो जर्मन रिसर्च को लिए इसके लिए चुना गया है। और इसमें जो है ना डॉक्टर पूजा इस ग्रांट के निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफल रही है। अब इनको जो है ना बेसिकली इस ग्रांट के तहत यहाँ पे रिसर्च करने का मौका मिलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है। वाइजर कार्यक्रम का उद्देश्य है कि महिला शोधकर्ताओं में वैज्ञानिक क्षमता को बढ़ावा देना है, रिसर्च के मामले में महिलाओं की अवेलेबिलिटी को थोड़ा ज़्यादा करना है। इसका, इस ग्रांट से बेसिकली क्या होगा, इस ग्रांट से मानव पेप्टाइड्स की जो है ना खोज करना और बायोफिल्म निर्माण और बैक्टीरिया के विकास को रोक सकने के लिए रिसर्च जो है ना की जाएगी। बहुत सारे रोगाणु रोधी हैं, पेप्टाइड्स हैं, इनका उपयोग किया जाता है। इन मतलब बेसिकली ह्यूमन से रिलेटेड या यूँ कहिएगा माइक्रो ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड जो है ना ये रिसर्च करेंगे वहाँ पे जाके। सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये कार्यक्रम 2017 से 2025 के बीच में भारत सरकार और फेलोशिप यूनिवर्सिटी के बीच में चल रहा है। तीन साल के लिए इनको ये ग्रांट मिला है, ठीक है। और <clears throat> जो यूनिवर्सिटी है हरियाणा की सेंट्रल यूनिवर्सिटी और जर्मन, इनके बीच में ये एमओयू हुआ है एक टाइप का। हाल ही में किसने रेवाड़ी में 10 करोड़ 80 लाख रुपए की लागत की विकास परियोजनाओं का शिलान्यास किया है? रेवाड़ी के अंदर 10 करोड़ से भी ज़्यादा, 10 करोड़ 80 लाख तकरीबन तकरीबन आप कह सकते हो कि 11 करोड़ की परियोजनाओं का जो है ना ये शिलान्यास किया गया है। और ये जो है ना वो किसके द्वारा किया गया है? तो इनका नाम है राव इंद्रजीत सिंह। अच्छा, राव इंद्रजीत सिंह को आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, इनकी फैमिली पर्सपेक्टिव भी इनको आप लोग अच्छे से समझते या जानते होंगे। क्यों जानते हैं और क्यों समझते हैं इनको आप लोग? क्योंकि इसकी इनकी वजह जो है ना ये राव फैमिली से हैं। सर राव फैमिली से हैं तो क्या इंपॉर्टेंट हो गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्हीं की परिवार से जो है ना हरियाणा के अंदर पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे, अगर आपको याद हो तो, जिनका नाम था राव बीरेंद्र सिंह। राव तुलाराम जी को भी आप लोग जो है ना बहुत ढंग से जानते होंगे, कई बार इनका नाम सुना होगा आपने, राव तुलाराम जी का भी। अच्छा, राव तुलाराम जी के अलावा जो है ना आप लोग शायद जानते होंगे आ, हरियाणा के अंदर जो है ना अहीरों का क्षेत्र, वो भी रेवाड़ी का ही रहा है पूरा पूरा। सो ये कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ना आपके लिए बन सकते हैं और एग्जाम में भी जो है ना पूछे जा सकते हैं। ये तो कई बार पूछा गया है कि हरियाणा के अंदर पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री जो है ना कौन रहे हैं, तब आपका नाम जो है ना हमेशा हमेशा रहे रहा है राव वीरेंद्र सिंह जी का, ठीक है। रेवाड़ी वैसे हरियाणा का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट सा जिला है।
अच्छा, राव तुलाराम जी के बारे में या हम रेवाड़ी के बारे में बात करेंगे, पर उससे पहले हम लोग ना राव इंद्रजीत सिंह जी के बारे में बात करें तो ये भारत में सांख्यिकी और कार्यक्रम मंत्री अभी के लिए चल रहे हैं। स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट इनके पास में है, योजना मंत्रालय और कॉर्पोरेट कार्य मंत्रालय भी भारत सरकार का इनके पास में है। हरियाणा में रेवाड़ी से ही बावल से जीते हुए हैं, सहकारिता मंत्री हैं हरियाणा के, और जन स्वास्थ्य और अभियांत्रिकी डिपार्टमेंट भी है डॉक्टर बनवारी लाल जी के पास में, ठीक है। तो इन्होंने ही यहाँ पे एक केंद्रीय सहकारी बैंक की एक शाखा है, इसका उद्घाटन किया है। रेवाड़ी शहर से सटे गांव रामपुरा के अंदर पाँच करोड़ छियासी लाख रुपए की लागत से बन के तैयार हुआ हैफेड भंडारण और के साथ में पैक्स बैंक का उद्घाटन भी यहाँ पे किया गया है, ठीक है ना। दस करोड़ अस्सी लाख रुपए की लागत से विकास परियोजना है टोटल का है, जिसमें से पाँच करोड़ छियासी लाख का ये हैफेड का एक स्टोरेज सेंटर, ये आपके हरियाणा के सीईटी के पेपर में डायरेक्ट सिलेबस में है, याद कर लेना आप लोग इसको बहुत ढंग से, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है ना आप लोगों को यहाँ पे मैं रेवाड़ी से कई सारी चीज़ें आप लोगों को बताता हूँ जो आप लोगों के एग्जाम पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट हो सकती है। वो क्या इंपॉर्टेंट होगी बात सुनो। पहली तो बात, भारत का बाईसवां एम्स जो है ना वो कहाँ बनेगा अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो रेवाड़ी के अंदर ही बनेगा। देखो, स्टार्टिंग में इसकी घोषणा कब हुई थी? इसकी घोषणा हुई थी एक फरवरी 2019 को केंद्रीय बजट में इसकी घोषणा हुई थी, निर्मला सीतारमण जी ने की थी। तब ये रेवाड़ी के गांव मनेठी में बनने वाला था, लेकिन वहां पे अब नहीं बनेगा, अब ये बनेगा माजरा के अंदर बनेगा, याद रखना आप लोग। देश का बाईसवां एम्स है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात हुई। रेवाड़ी की अगर आप बात करते हो ना तो रेवाड़ी का क्षेत्रफल कितना अगर आप मुझसे पूछो तो रेवाड़ी का क्षेत्रफल पंद्रह सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या अगर आप मुझसे पूछो तो यहाँ की लगभग दस लाख से कम ही है जनसंख्या तो। अच्छा, एक बात याद रखना कि पुरुषों की साक्षरता दर हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो है ना वो रेवाड़ी की रही है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, महिलाओं की गुरुग्राम में रही है, ठीक है। अच्छा, रेवाड़ी की विधानसभा सीटें कौन कौन सी है? तो रेवाड़ी की विधानसभा सीटों में एक तो खुद ही रेवाड़ी आता है, <clears throat> Rewari से चिरंजीवी राव है। दूसरे जो सीट है विधानसभा सीट ये है बावल, और बावल आरक्षित सीट है, यहाँ से ही बनवारी लाल जी जीते हुए हैं। तीसरी सीट जो है ना यहाँ की वो है कोसली, ठीक है ना, कोसली, कोसली से लक्ष्मण यादव जीते हुए हैं, ये भी आप लोग याद रखना। रेवाड़ी को ही हरियाणा के अंदर ना वीर भूमि कहते हैं, सैनिकों का घर भी कहा जाता है इसको, कई सारे पेपरों में क्वेश्चन आ चुका है। इसको पित्तल नगरी भी कहते हैं, हालांकि पित्तल बर्तनों के लिए जगाधरी हरियाणा में बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो ये भी बात आप लोग याद रखना। इसके अलावा जो है ना रेवाड़ी के अंदर एक कुंड है, वो करंट अफेयर में भी आता है थोड़े दिन पहले ही यहाँ पे, और वैसे स्टैटिक में भी। रेवाड़ी के अंदर एक कुंड है, इस कुंड के अंदर स्लेट पत्थर पाया गया है, ठीक है ना, स्लेट पत्थर, स्लेट पत्थर पाया जाता है कह सकते हो आप लोग, ठीक है।
इसके अलावा जो है ना आप लोग ये याद करना कि हरियाणा में पहली बार तितली सर्वेक्षण, बटरफ्लाई सर्वे जो है ना वो हुआ था सितंबर 2021 में, वो भी रेवाड़ी में। 60 से ज़्यादा प्रजाति जिसमें पाई गई है, ये भी बात आप लोग याद कर सकते हो। अच्छा, हरियाणा राज्य का दूसरा सैनिक स्कूल जो है ना वो भी रेवाड़ी के अंदर 2008 में सेटअप हुआ, वो भी आप लोग जरूर याद रखना। रेवाड़ी का एक धारूहेड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है धारूहेड़ा? देखो 2022 के अंदर तो इसको सबसे साफ नगर पालिका का दर्जा दिया गया और एयर क्वालिटी इंडेक्स में सबसे खराब दर्जा जो है ना इसी को ही मिला हुआ है। एक बात आप याद रख लेना कि हरियाणा के अंदर एक बैंक है जिसका नाम है पर्यटन विकास बैंक, और उसके जो चेयरपर्सन हैं उनका नाम अरविंद यादव ही है, ठीक है ना, अरविंद यादव, ये भी रेवाड़ी के ही हैं, ये भी याद रखना आप लोग। अच्छा, हरियाणा का पहला ग्रीन एनर्जी प्लांट अगर आप मुझसे पूछते हो, ठीक है ना, ग्रीन एनर्जी प्लांट, इसका अगर आपसे पूछ लिया जाए कि उद्घाटन कहाँ हुआ है, किस जिले के अंदर हुआ है, पराली से बिजली बनेगी तो वो भी रेवाड़ी के अंदर ही बनेगी, ये भी बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। पराली से बिजली बनने वाला प्लांट है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है हरियाणा के अंदर, ज़रूर याद रखना आप लोग। और हरियाणा के रेवाड़ी से आप लोग क्या बात याद करोगे, और आप रेवाड़ी से याद करोगे यहाँ के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है टेकचंद, ठीक है ना। टेकचंद टोक्यो पैरा ओलंपिक में ध्वजवाहक थे हमारे भारत के, ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है। इसके अलावा रेवाड़ी से आप लोग ना एक और इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात याद कर सकते हो, यहाँ पे एक झाबुआ नाम का केंद्र है, और ये झाबुआ किसके लिए फेमस है पता है आप लोगों को? झाबुआ मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र के लिए है। अच्छा, यहाँ पे एक नाहर सिंह वन्य जीव अभ्यारण्य भी है, स्टेडियम तो मैंने आपको कई बार बताया ही है। और सबसे पहली ट्रेन भी आपको पता होगा 1873 में दिल्ली से रेवाड़ी चली थी। सीएनजी भी यहीं पे चली थी। सीएनजी की तारीख शायद 2015 के अंदर है, जनवरी 2015 के अंदर, तारीख मैं थोड़ा मिस कर रहा हूँ, मेरे ख्याल से 13 जनवरी 2015 रही होगी ये। 13 जनवरी 2015 को रेवाड़ी से रोहतक के बीच में चली है। अगर मैं गलत हूँ तो ठीक कर देना मुझे, तारीख मुझे थोड़ी सी कम याद आ रही है, पर जनवरी 2015 तो ठीक है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला सवाल हमारा क्या रहेगा यहाँ पे, हाल ही में नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य संस्थान 2020-21 में हरियाणा को कौन सा स्थान मिला है? तो हरियाणा राज्य को जो है ना इसके अंदर स्थान मिला है फोर्टीन्थ नंबर। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में सीधा सीधा सवाल जो है ना आपके लिए बन जाएगा, याद रखना। केरल टॉप पे है 75 मार्क्स के साथ में, ठीक है ना, और इसी लिस्ट में आप लोगों को ये हरियाणा 66 67 नंबर के साथ में जो है ना वो फोर्टीन्थ नंबर पे है। S D G index 2020-21 performance state and UT की जो है ना ये लिस्ट आई है, ग्रीन कलर वाले फ्रंट रनर के अंदर आ रहे हैं। चंडीगढ़ इसमें यूनियन टेरिटरी के मामले में टॉप पे आया है। तो ये टॉप रैंकिंग है, हालांकि ये पहले की ही रैंकिंग है, कोई नई नहीं है, लेकिन भारत सरकार ने इसको फिर से एक बार अपडेट की है तो करके आपके आगे है ये, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें तो है ही है आपके पास में, लेकिन नीति आयोग के बारे में बात कर लेते हैं। देखो हरियाणा ग्रुप डी का आप लोगों को पता ही है कि अभी नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है और उसमें जीके शामिल है, पॉलिटी शामिल है। पॉलिटी के ज़रिए आयोग सारे ही हैं। वैसे तो मेरा बैच आपके लिए कंप्लीट अवेलेबल होगा, बैच के अंदर में से कुछ डेटा है उसका मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। कुछ इस प्रकार का कंटेंट होगा बैच के अंदर, आपको अगर पढ़ना होगा तो, अगर आप चाहते हैं तो बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे बैच लॉन्च किया जाएगा। जल्द ही लगभग पाँच जून के आसपास लॉन्च कर दूंगा या उससे पहले भी। तो नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ट्रेनिंग जो है ना इन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, ये इंडिया में है। एक जनवरी 2015 को ये आया था। इसकी क्या क्या इंपॉर्टेंट बात है, जैसे इसकी बैकग्राउंड है, इसका इंट्रोडक्शन है, नीति आयोग की संरचना है, नीति आयोग के उद्देश्य क्या है, प्रिंसिपल क्या है, ब्रांचेस क्या है, इसके फैक्ट्स क्या है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या है। सारी चीज़ें तो मैं यहाँ पे नहीं बता रहा, पर मेन मेन आपको बता देता हूँ क्या है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। देखो <clears throat> इसकी स्थापना एक जनवरी 2015 को हुई थी, ये याद रखना पहली तो बात, बाकी चीज़ें बाद में पढ़ लेंगे। नीति आयोग की स्थापना हुई थी और ये एक कार्यकारी निकाय है, गैर वैधानिक है, गैर संवैधानिक है, थिंक टैंक है। मतलब ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है जिसके फैसले डायरेक्ट सरकार लिया करती है। इसका ऑब्जेक्टिव, इसका उद्देश्य क्या है, केंद्र और राज्यों को सहकारी संघवाद के आधार पर दीर्घकालीन नीति निर्माण के लिए सलाह देना, एडवर्टाइज देना या एडवाइजिंग करने का काम है इसका। इसमें एक चेयरपर्सन होता है, इसमें गवर्निंग काउंसिल होती है, रीजनल काउंसिल होती है और फुल टाइम मेंबर इसमें होते हैं और इसमें स्पेशल इनविटेशन इनविटेशन वाले मेंबर भी होते हैं। जैसे इसके उपाध्यक्ष की बात की जाए तो सबसे पहले इसके अरविंद पनगड़िया बने थे, दूसरे नंबर पे राजीव कुमार है, अब ये फिर चेंज हो गए हैं तीसरे नंबर के, और इनका नाम है सुमन के बेरी है, ठीक है ना, सुमन के बेरी है। तो इसमें चार पूर्णकालीन सदस्य होते हैं, ध्यान रखना, चार पदेन सदस्य इसके अंदर होते हैं और मुख्य कार्यपालिका अधिकारी इसको सीईओ कहते हैं। ये अभी प्रेजेंट में जो सीईओ चल रहे हैं ये बीवीआर सुब्रमण्यम चल रहे हैं, बीवीआर सुब्रमण्यम, ठीक है। पहले अमिताभ कांत थे, अब बीवीआर सुब्रमण्यम चल रहे हैं, ठीक है ना, तीसरे नंबर के चल रहे हैं, बीच में परमेश्वरन अय्यर भी आ गए थे, ठीक है। और इसके उपाध्यक्ष मैंने अभी बता दिए, चेंज हो गए हैं, ठीक है ना। और अध्यक्ष तो हमेशा प्रधानमंत्री होते हैं। पूर्णकालीन सदस्य में विनोद पाल है और विजय कुमार सारस्वत है, ठीक है ना, रमेश चंद्र है। पदेन सदस्य में राजनाथ सिंह है, निर्मला सीतारमण है, अमित शाह है और नरेंद्र सिंह तोमर है। विशेष आमंत्रित में नितिन गडकरी है और श्री राव इंद्रजीत सिंह है और पीयूष गोयल है, ये विशेष आमंत्रित सदस्य हैं इसके, ठीक है। तो इतनी बातें आप लोगों को याद रखनी है, बाकी डिटेल से हम लोग बैच में इनको पढ़ ही लेंगे, ठीक है। तो आज का ये सेशन इतना ही था। Thank you so much. हंसते मुस्कुराते जरूर रहना। मिलते हैं आप लोगों को अगली क्लास में। आपके लिए क्वेश्चन है कि पुलवामा में आतंकियों को मार गिराने वाले किस जिले के मेजर आदित्य को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया? मुझे आप बताना, हरियाणा में शौर्य चक्र अवार्डी को कितने पैसे मिलते हैं? Thank you so much. और जिस जिले का जो आंसर है, जो भी मतलब जिला है इसका आंसर, वो आप डिटेल से बताना मुझे। Thank you so much.